नमस्कार, हेलो, मैं हूं amit, आप देख रहे हैं शो amit ki remedies। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि sapne mein ghode dekhne ka kya matlab hota hai। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने sapne mein ghoda देखा है तो आपका स्वप्न फल जो है वो इस बात में निर्भर करता है कि आपने किस रंग का घोड़ा देखा है और किस अवस्था में देखा है। जैसे कि मान लीजिए आपने sapne mein ghoda देखा है पर आपको घोड़े का रंग याद नहीं है, तो ये एक सामान्य सपना माना जाता है और शुभ सपना माना जाता है और किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन अगर आपने सपने में सफ़ेद घोड़ा देखा है और वह घोड़ा दौड़ रहा है या फिर सफ़ेद घोड़े की आप सवारी कर रहे हैं, तो ये सपना शुभ माना जाता है। इस सपने का मतलब है कि आपका भाग्य उदय होने वाला है, घर में मान मा, माता लक्ष्मी की कृपा होने वाली है, आपके जीवन की समस्याएं परेशानियां दूर होने वाली हैं। मतलब जैसे आपको अच्छा जॉब मिल जाए, बिजनेस अच्छा चलने लगे या फिर किसी तरह आपको धन लाभ हो, ये इस सपने का अर्थ होता है। यदि सपने में काला घोड़ा रुका हुआ है या दौड़ रहा है, ऐसा सपना आप देखते हैं तो ये सपना भी शुभ होता है। इस सपने को देखने का मतलब है कि आपको समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा मिलने वाला है। यदि आप सपने में किसी और रंग का घोड़ा भी देखते हैं तो इस सपने का इसका सपना जो है ये शुभ होता है। कुल मिला के ये है कि सपने में किसी भी रंग का घोड़ा आप देखें, घोड़े को देखना शुभ ही होता है। तो ये इस बात का संकेत होता है कि आने वाले समय में आपको सफलताएं मिलने वाली हैं, आपके अच्छे दिन आने वाले हैं, ओवरऑल जो है आपको फ़ायदा ही होने वाला है। तो दोस्तों, ghode ko sapne mein dekhne ka matlab जो होता है वो यही है कि शुभ है, अच्छा फल देने वाला है। तो आप अगर घोड़े का सपना देखते हैं तो आप खुश हो जाएं क्योंकि आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। तो दोस्तों, ये तो रहा कि ghode ko sapne mein dekhne से क्या होता है। अगर इसी तरह की बातें, इसी तरह के सपनों के बारे में जानना है, बातों को जानना है, रोचक बातों को जानना है, तो हमसे जुड़े रहें और हमारे video को लगातार देखें, हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमसे जुड़ जाइए और इस तरह के बातों का, जानकारियों का लाभ उठाइए।